नमस्कार। वीडियो में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग संस्कृत सरिता के चैप्टर 11 विद्याया बुद्धि श्रेष्ठा नामक कहानी को करेंगे। शीर्षक है विद्याया बुद्धि श्रेष्ठा। कहने का अर्थ है विद्या से बुद्धि श्रेष्ठ है। कहानी का अनुवाद हम लोग देख लेंगे। एकस्मिन् ग्रामे चत्वारः ब्राह्मण कुमाराः परस्परं मित्रभावेन वसन्ते स्म। एक गांव में चार ब्राह्मण कुमार यानी ब्राह्मण पुत्र परस्पर यानी आपस में मित्रवत रहते थे। तेषां ब्राह्मण कुमाराणां त्रयः ब्राह्मणा शास्त्रेषु पारंगता परंतु बुद्धिरहिता आसन्। उन ब्राह्मण कुमारों में तीन ब्राह्मण शास्त्र में पारंगत थे परंतु बुद्धि विहीन थे। एकः तु बुद्धिमान् आसीत् परंतु शास्त्र विमुख। एक ब्राह्मण बुद्धिमान था परंतु उसे शास्त्रों का ज्ञान नहीं था। एकदा सर्वे कुमाराः अचिन्तयन्। एक बार सभी कुमारों ने सोचा, कः गुणः विद्याया येन देशान्तरणं गत्वा धनार्जनं न कृतम्। क्या लाभ? एतस्मात् परं द्वितीय अवदत्। इस पर दूसरे ने कहा, एवं कर्तुम् उचितं न भवति यत् एष अस्माकं चिरमित्रम्। ऐसा करना उचित नहीं होगा क्योंकि यह हमारा परम मित्र है।
अत एव आगच्छ मित्र, इसलिए आओ मित्र। अस्मद् उपार्जितस्य वित्तस्य समभागी भविष्यसि। तुम भी हमारे द्वारा कमाए गए, उपार्जित का मतलब कमाना, कमाए गए धन के समान हिस्सेदार होगे। अथ सर्वे ब्राह्मण कुमाराः प्रस्थिताः एकस्मिन् वन प्रस्थिताः। उसके बाद सभी ब्राह्मण कुमार चल पड़े। एकस्मिन् वने गत्वा ते सर्वे मृतसिंहस्य अस्थिन् दृष्टवन्तः। एक वन में पहुंचकर उन्होंने मरे हुए सिंह की हड्डियां देखी। तदा प्रथमः अवदत्, अहो अद्य विद्याया परीक्षा कर्तव्या। तब पहले ने कहा, अहो यानी अरे, आज विद्या की परीक्षा करूंगा। अयं सिंहः मृतः तिष्ठति। यह सिंह मरा हुआ है। अस्मै सिंहाय जीवनं दातव्यं दातव्यम। यह इस सिंह को जीवन देकर। इत्युक्त्वा सिंहस्य अस्थीनि संयोजितवान्। ऐसा कहकर उसने सिंह की हड्डियों को जोड़ दिया, संयोजित किया यानी कि जोड़ दिया।
द्वितीय ब्राह्मण कुमारः तेषु चर्म मांस रुधिरं संयोजयति। दूसरे ब्राह्मण कुमार ने उसमें चमड़ा, मांस और रक्त संयोजित कर दिया। तृतीय यावत् जीवन संचारयितुम् उद्यतः। तावत् चतुर्थः सुबुद्धि उच्चैः अकथयत्। तीसरा जब तक जीवन संचार करने के लिए तत्पर हुआ, तब चौथे सुबुद्धि ने ज़ोर से कहा, भो मित्र, अरे मित्र, तिष्ठतु, ठहरो। एषः सिंहः यदि जीवति तर्हि वयं सर्वे मृत्युमुखे गमिष्यामः। यह सिंह यदि जीवित हो जाएगा तो हम सभी मृत्यु के मुँह में चले जाएँगे। तत् तृतीय ब्राह्मण कुमारः अवदत्। तब तीसरे ब्राह्मण कुमार ने कहा, धिक् मूर्खः, धिक्कार है मूर्ख। अहं विद्यां निष्फलां न करिष्यामि। मैं अपनी विद्या को निष्फल नहीं करूँगा। तदा चतुर्थः बुद्धिमानः कुमारः प्रत्यवद प्रत्यवदत्। तब चौथे कुमार ने उत्तर दिया, यदि एवं तदा क्षणं तिष्ठ यावत् अहं वृक्षम् आरोहामि।
यदि ऐसा करोगे तो क्षण भर ठहरो, तब मैं पेड़ पर चढ़ जाता हूँ। अतः परम यावत् तृतीय कुमार मंत्रं पठित्वा तस्मिन् मृतसिंहे जलं क्षिप्तवान्। ता, तावत् सिंहः सजीवः भूत्वा उच्चैः गर्ज गर्जितवान्। फिर जब तीसरे कुमार ने, ब्राह्मण कुमार ने मंत्र पढ़कर उस मरे हुए सिंह पर जल छिड़का, तब जल छिड़का, वह सिंह जीवित होकर ज़ोर से गरजा। सः सिंहः उत्थाय तान् त्रीन् अपि ब्राह्मण कुमारान् हतवान्। उस सिंह ने उठकर उन तीनों ब्राह्मण कुमारों की, कुमारों को मार दिया। शास्त्र विमुखम परम बुद्धिमान चतुर्थ कुमारः वृक्षात् अवर्तीयं गृहं गतः। ज्ञान से, शास्त्र ज्ञान से रहित बुद्धिमान चौथा कुमार पेड़ से उतरकर घर चला गया। वयम वरम बुद्धिन सा विद्या, विद्याया बुद्धिरुत्तमाः, बुद्धिहीना विनश्यन्ति यथा ते सिंहकारकाः। सत्य ही कहा गया है।
बुद्धि श्रेष्ठ है, विद्या नहीं। विद्या से बुद्धि उत्तम है। बुद्धिहीन का नाश होता है, जैसे कि वे तीनों विद्या का ज्ञान रखने वाले बुद्धिहीन सिंह के कारण नष्ट हो गए। तो ये चैप्टर का अनुवाद हमारा कहानी का हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स यानी एक्सरसाइजेज हम लोग देख लेंगे। क्वेश्चन आंसर हम लोग अभी कर लेंगे। यहाँ सेकंड क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, एक पद में यानी एक शब्द में उत्तर दीजिए। क, कति ब्राह्मण कुमारः आसन, तो कति की जगह पर चत्वारः हो जाएगा। ख, विद्याया उत्तमा का, तो यहाँ पर बुद्धि। कुमारेषु शास्त्र मूढ़म कः, तो चतुर्थः। विद्यां बिना किम ना लभते धनादिकम के विनश्यन्ति, तो बुद्धिहीना। लास्ट वाला चतुर्थः कुमारः कुत्र आरोहितः, तो वृक्षे। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री में आएंगे। यहाँ कहा जा रहा है एक वाक्य में उत्तर दीजिए। क, चत्वारः ब्राह्मण कुमाराः केन प्रकारेण वसन्ति स्म, तो यहाँ आंसर हो जाएगा चत्वारः ब्राह्मण कुमाराः मित्र भावेन, यहाँ हो जाएगा किन प्रकारेण हटा करके मित्र भावेन वसन्ति स्म। ब्राह्मण कुमारः किम अचिंतयन, तो ब्राह्मण कुमारा आगे हम लोग देख लेंगे। अचिंतयन कः गुणः विद्याया येन देशान्तरं गत्वा धना धनार्जनं न कृतं, तत् वयं पूर्वदेशं चलेम।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आ जाएंगे। धनादिकम कथम ना लभते? तो धनादिकम यहाँ विद्या बिना ना लभते। घ में हम लोग आ जाएंगे। प्रथमः ब्राह्मण कुमारः मृत सिंहं दृष्ट्वा किम अकरोत्? तो यहाँ आंसर हो जाएगा प्रथमः ब्राह्मण कुमारः मृत सिंहः दृष्ट्वा अकथयत्। अद्य विद्यां परीक्षा कर्तव्या, अयं सिंहः मृत तिष्ठति। अस्मै सिंहाय जीवनं दातव्यम्। चतुर्थः सुबुद्धि तृतीयं ब्राह्मण कुमारं किं कथितम्? चतुर्थः बुद्धि सुबुद्धि अकथयत्, भो मित्र तिष्ठतु, एषः सिंहः यदि जीवति तर्हि वयं मृत्यु तर्हि वयं सर्वे मृत्युमुखे गमिष्यामः। लास्ट वाला च में हम लोग देख रहे हैं। सजीवः भूत्वा सिंहः किं कृतवान्? तो क्वेश्चन से लेना है। सजीवः भूत्वा सिंहः उच्चै गर्जितवान् संग सह सिंह उत्थाय तान त्रीन अपि ब्राह्मण कुमारान हतवान। अब यहाँ पे रिक्त स्थान को सही शब्द से हम लोग को भरना है क्वेश्चन नंबर फोर में। तो तेषाम डैश शास्त्र पारंगता, यहाँ पर त्रयः हो जाएगा। तेषाम त्रयः शास्त्र पारंगता। ख में डैश बुद्धि उत्तमा, तो यहाँ विद्याया बुद्धि उत्तमा। तदा क्षणम तिष् डैश त्वम, तो तदा क्षणम तिष्ठ त्वम। तत् वयं पूर्व देशम चलेम, यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद लास्ट वाला एषः अस्माकं चिरमित्रम। तो ये क्वेश्चन आंसर ये आप लोग को करना है।